अपने घर में एंटीक और यूनीक होम डेकॉर आइटम किसे नहीं पसंद है और वो भी अगर हैंडमेड हो और बहुत ही कम कॉस्ट में तो उसके बाद ही कुछ आ रहे हैं So hello and namaste everyone, welcome back to my channel ArtShell हमारा first antique DIY है एक संदूक तो इसको बनाने के लिए मैंने यूज किया है catberry का यह चॉकलेट बॉक्स इसके बाद मैंने पानी और favicol को equal amount में mix किया है और उसकी help से मैंने इस पूरे बॉक्स पर tissue paper लगाया है brush के help से आपने दीरे दीरे इस tissue paper को इस पे स्टिक करते जाना है आप चाहो तो ये step skip करके direct paint भी कर सकते हो बर देन tissue paper से एक texture आता है जो कि हमें mostly antique चीजों में देखने को मिलता है इसलिए मैंने tissue paper का यहाँ पर use किया है ऐसे संदूक बनाने के लिए आप MDF के boxes भी ले सकते हैं link मैं आपको description box में दे दूँगी तो ये tissue paper लगके पूरा सूप चुका है इसके बाद मैंने लिया है molded clay दोनों compound को mix करके एक dough बना लिया है और फिर उसे कुछ इस तरीके से मैंने roll किया है अगर आप clay use नहीं करना चाहते हैं तो उसका substitute मैंने next DIY में share किया है अभी इस संदूग के उपर मैंने pencil से पहले ही marking कर लिया था और उसके उपर favicol के help से मैंने अपना ये clay जो है वो stick किया है इस संदूग को decorate करने के लिए हमाई पास बहुत सारे other options भी है जैसे आपने mirror का use कर लिया या फिर stones का use कर लो आप इस पर direct painting भी कर सकते हैं तो it all depends on you आप इसको कैसा look देना चाहते हैं यहाँ पर मैंने पूरा इस पर clay work ही किया है और बहुत ही easy झाल झाल इन दे शेट ऑफ कैड़िड ब्ल्यू ग्राफ्ट लोगर के तो चॉक पिन से वह बहुत ही अमेजिंग शेट में अवेलेबल है तो दू चक आउट एंड आप मेरा कुपन कोड भी यूज़ कर सकते हैं आर्चल 05 फॉर एक्स्ट्रा डिसकाउंट तो इस पॉंज के हेल्प से मैंने पूरे बॉक्स को इस शेट में कवर कर लिया है झाल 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 तो इसको मैंने सबसे पहले कर दिया golden spray paint और यह मैंने यहाँ पर cover कर लिया था so that यह black ही रहे इसके बाद extra कोई paint लग गया था तो मैंने nail paint remover के help से उसको remove कर दिया फिर यह हमारे पास एक cardboard का टुकड़ा था जो कि हमारे पास mostly packaging वगर में आता है तो इसको मैंने black paint करके और यहाँ पर इस तरह की से stick कर दिया regulators जोते इसके volume और channel के उसको भी मैंने black paint करके यहाँ पर stick कर दिया and that's it इतना simple दा यह वला DIY थो तो जरूरी नहीं आपके पास radio हो लेकिन अगर ऐसा और भी कोई भी आइटम अगर आपके पास हो जैसे की old telephone हो गया तो उसको भी आप इस तरीके से एक home decor item बना सकते हैं तो कैसे लगे आपको आज की तीनों DIYs do let me know in the comment section below और और भी आप मुझे बताइए कि आप किस चीज को इस तरीके से एक antique home decor item बना सकते हैं तो I hope यह video आपके लिए informative रहा होगा और आपने इन से कुछ ना कुछ सीका होगा So thank you for watching the video and अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है then please consider subscribing it and also press the bell icon to get early notifications